शैम्पू को हम डायरेक्ट बिल्कुल भी नहीं लगाएंगे, इसमें हम कुछ चीज़ों को यूज़ कर करके शैम्पू को लगाएंगे जिससे कि हमारे बाल भी बहुत ही अच्छी होगी। तो hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगी कि आप डायरेक्ट शैम्पू को बिल्कुल भी ना कीजिए और इसमें कुछ चीज़ों को मिला करके रेमेडी रेडी कर करके आप अपने बालों पे लगाएं। इस तरह से आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे काले घने हो जाएंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने एक लहसुन लिया है और लहसुन को छुड़ा लिया और छुड़ाने के बाद इसे खलबट्टे में डाल करके इसे हमें कूट लेना है। चूँकि लहसुन के बारे में आपको जानते हैं कि लहसुन जो होता है वो हमारे जो गंजी गंजे हुए हुए बाल को ये वहाँ पे बाल लाता है। तो जिस किसी के लड़के हो या लड़कियाँ जो बड़े में जेंट्स हो या लेडीज हो, जिनकी भी बालें उड़ चुकी है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रही है, बहुत ज़्यादा टूट रही है, तो इस तरह से इस लहसुन को, इस रेमेडी को यूज़ कर करके अपने बालों को फिर से ला सकते हो, झड़ते हुए बालों को रोक सकते हो, टूटते हुए बालों को रोक सकते हो। तो देखिए, इस तरह से लहसुन को हमें कूटना है और इसमें थोड़ा सा डाल देना है पानी, ताकि इसकी रेशे जो है वह पानी पानी में उतर जाए। तो इस तरह से हमें अच्छी तरह से इसे कूटना है। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी ये रेमेडी है। शैम्पू के साथ इसे यूज़ करने के बाद आपके बाल जो होती है बहुत ज़्यादा शाइनिंग ला देगी और बालों को अच्छी, जैसे कि हमारे टूटी हुई बालों को, झड़ती हुई बालों को रोकेगी। तो इसमें हम एक टुकड़ा अदरक भी डालेंगे। तो अदरक का भी वही वही हाल है, जो लहसुन का जो काम है वो अदरक का भी काम है। तो अदरक भी हमारे dandruff को ख़त्म करता है, हमारे झड़े हुए बालों को फिर से उगाता है, टूटते हुए बालों को रोकता है, बालों को बहुत ही अच्छी शाइनिंग लाता है। ये लंबा और लंबा करता है, काला करता है। तो इसके यूज से आप क्या करोगे कि बहुत ही अच्छे अपने बालों की सेहत दोगे। तो बालों की अच्छी सेहत, अच्छी शाइनिंग के लिए हमें इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करना चाहिए, ताकि झड़ते हुए जो जिसके बाल बहुत ज़्यादा पतले हो चुके हैं तो इसे लगाने से उसके बाल उग जाएंगे और उगने के बाद उस बाल को मोटा कर देगा। तो इसमें इसे जड़ में हमें यूज़ करना होता है। तो इस तरह से देखिए, थोड़ा सा पानी और हमने डाल दिया और डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चूँकि ये अच्छी तरह से कूट चुका है तो कूटने के बाद इसे हमने पानी डाल करके अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लिया है। मिक्स जैसे कि मैं कर रही हूँ वैसे आप कर लेना। तो करने के बाद इसे हमें क्या करना है, यूज़ करना है। तो फ्रेंड, इसे कूटने के बाद अब इसे हम क्या करेंगे, एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो इसे अच्छी तरह से साइड कर लेना है और साइड करने के बाद इसे इसकी रसें जो है अच्छी तरह से निचोड़ लेना है। और निचोड़ने के बाद एक हमें लेना है बाउल और बाउल में लेना है हमें ये छन्नी और छन्नी ले करके इसे हमें छान लेना है। तो अच्छी तरह से इसे निचोड़ करके इस पानी को छान लेना है। और देखिए जिस तरह से मैं निचोड़ रही हूँ इस तरह से आपको भी इस पानी को अच्छी तरह से निचोड़ लेना है। तो अदरक और लहसुन का जो पानी है वो हमने अच्छी तरह से इसे निचोड़ लिया है। और निचोड़ने के बाद इसमें जो हम डालेंगे वो चीज़ है नींबू। चूँकि आप जानते हो कि नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाई जाती है और इससे हमारे जो dandruff है वह dandruff की समस्या जो है ख़त्म करती है। विटामिन सी ये बहुत ही अच्छी, विटामिन डी, फास्फोरस ये जो होती है ये बहुत ही अच्छी हमारे बालों को बालों को बहुत ही अच्छी करती है। और हमारी रूसी जो होती है वो बालों में रूसी की रूसी को ख़त्म करती है। और ये हमारे स्कैल्प में, हमारे सिर की स्किन में डेड सेल्स को भी, डेड स्किन को भी होते हैं जो होते हैं वो नींबू इसे निकालने में काम करता है। तो अब हम लेंगे शैम्पू। शैम्पू चूँकि हम बता चुके हैं कि शैम्पू को डायरेक्ट नहीं करना चाहिए, तो इस तरह से हमें इसमें डाला, क्योंकि डायरेक्ट शैम्पू करने से क्या होता है कि हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, टूट टूटने लगती है। तो इस तरह से देखिए कि शैम्पू को हम इस अदरक और लहसुन के पानी में डाल करके अच्छी तरह से नींबू भी हमने डाला इसमें, तो अच्छी तरह से इसे हमें फेंट लेना है। तो देखिए इस तरह से ही फेंटना है। फेंटने से क्या होगा कि अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगा और मिक्स होने का मतलब है कि ये हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से ये रेमेडी रेडी हो चुकी है और इसे अब हम बालों पे अप्लाई कर लेंगे। बालों की जड़ों से लेकर के लंबाई तक इसे हमें अप्लाई कर लेना है। तो बहुत ही अच्छी तरह से इसे अप्लाई करने के बाद इसे लगभग अप आधे घंटे तक इसे रखो और रखने के बाद ठंडे पानी से बाल को अपनी धो लो। देखिए फ्रेंड्स, इस रेमेडी को हमें हफ्ता में दो से तीन बार लगभग ज़रूर करना चाहिए यूज़, क्योंकि हम हफ्ते में आ, हम पर डे नहाते हैं, लेकिन बाल को हमें हफ्ते में दो से तीन बार ही धोना चाहिए। पर डे बाल को अपना बिल्कुल भी नहीं धोना चाहिए, इससे आपके बालों पे नुकसान हो सकती है। तो नुकसान हमें नहीं करना है और अपने बालों को हफ्ता में दो से तीन दिन ही धोना है और धोने से ये चीज़ इसे अप्लाई कर लेना है। और अप्लाई करने के बाद थोड़ा देर दस मिनट तक लगभग रखने के बाद इसे अपने बालों को ठंडे पानी से धो लेना है। रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इसे यूज़ कर करके अपने बालों को काफ़ी अच्छा लेंथ दे सकते हैं, काला लंबा घना बना सकते हैं, स्मूथ और शाइनिंग सिल्की बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, video अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी video मेरी इतनी अच्छी यूज़फुल है तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आज एक के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए video के साथ। तो बाय बाय, टेक केयर।